नमस्कार दोस्तों, अभिषेक विश्वकर्मा जी ने पूछा है कि इंडिया में Serum institute के अलावा कौन सी कंपनी वैक्सीन का मास प्रोडक्शन कर सकती है। तो दोस्तों, हम भारतीयों में से काफ़ी लोगों को ये आइडिया नहीं है कि इंडिया जो है पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा वैक्सीन प्रोड्यूस करता है। मतलब जो वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग का इसको हब बोला जाता है। जो एसएसआई कंपनी है पुणे की, ये लगभग दुनिया की सबसे ज़्यादा वैक्सीन प्रोड्यूस करने वाली कंपनी है। इसके अलावा पूरी दुनिया में तीन बच्चों में से दो बच्चों को जो इंडिया में बनी हुई वैक्सीन है ये दी जाती है। तो एसएसआई के अलावा और कौन सी कंपनीज़ है उसके बारे में हम आगे वीडियो में बात करेंगे। आपका स्वागत है doctor Prashant More health tip channel पे। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। आखिर तक मेरे साथ बने रहिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं एसएसआई पुणे की। ये serum institute of India Pune है और दुनिया में सबसे ज़्यादा वैक्सीन यहाँ बनाए जाते हैं। और यह जो है अभी जो ऑक्सफोर्ड की वैक्सीन है इसका प्रोडक्शन स्टार्ट हुआ है। हर महीने यहाँ लगभग छः करोड़ डोसेस बन रहे हैं और लगभग तीस से चालीस करोड़ डोसेस यहाँ कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के बने हैं, जो ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका वैक्सीन है और हो सकता है इसको इमरजेंसी अप्रूवल मिले। दोस्तों, इसके अलावा एसएसआई ने जो नोवावैक्स यूएस बेस्ड कंपनी है इसके साथ एग्रीमेंट किया है और इस वैक्सीन का भी प्रोडक्शन जो है एसएसआई पुणे कर रही है और जो एसएसआई पुणे है अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ा रही है। अभी एसएसआई के अलावा दूसरी कौन सी कंपनीज़ हैं, तो लगभग आठ कंपनीज़ है जहां कोविड नाइन्टीन पे काम हो रहा है। तो दूसरी कंपनी जो है वो है Biological E. तो दोस्तों, ये जो Biological E फार्मा कंपनी है ये हैदराबाद बेस है और इसने एग्रीमेंट किया है US base Johnson and Johnson pharma company के साथ। जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी ने जो वैक्सीन बनाई है इसके नतीजे शुरुआती दौर में उत्साहवर्धक है। तो इसका जो प्रोडक्शन है दो हज़ार इक्कीस के शुरुआत में हैदराबाद में Biological E में स्टार्ट हो सकता है और Biological E की कैपेसिटी हर साल वन बिलियन डोसेज बनाने की है। तो ये कैपेसिटी काफ़ी ट्रिमेंडस है। इसके अलावा दोस्तों, जो Biological E फार्मा कंपनी है इसने बायलर कॉलेज ऑफ मेडिसिन, ये ह्यूस्टन बेस्ड यूएसए की जो वैक्सीन मेकर है, इनके साथ एग्रीमेंट किया है और वो वैक्सीन भी इंडिया में बनने वाली है। बाद में है भारत बायोटेक, ये हैदराबाद बेस्ड फार्मा कंपनी है और भारत बायोटेक ने स्वदेशी वैक्सीन बनाई है कोवैक्सीन, जिसके फेज़ वन के ट्रायल्स काफ़ी अच्छे रहे हैं और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स देखने को नहीं मिला।
और इसने जो एंटीबॉडीज़ है, जो वॉलंटियर्स है, उनके बॉडी में तैयार किए। तो ये जो वैक्सीन है कोवैक्सीन, अभी इसका फेज़ टू में जो वॉलंटियर्स रिक्रूटमेंट ये चल रहा है। दोस्तों, इसके बाद है जाइडस कैडिला की वैक्सीन जायकोडी। ये गुजरात में अहमदाबाद बेस्ड कंपनी है और इसके भी फेज़ वन के नतीजे अच्छे रहे हैं और ये अभी फेज़ टू में जाने वाली है। तो इसके अलावा जो दूसरी फार्मा कंपनीज है जहां वैक्सीन पे काम चल रहा है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन पे, वो है Panacea Biotech, Indian Immunologicals, Minvax and Aurobindo Pharma. तो लगभग आठ फार्मा कंपनीज पे कोविड नाइन्टीन पे काम हो रहा है और जो भारत का रोल है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के बारे में ये काफ़ी अहम रहेगा कि भारत में जो प्रोडक्शन है काफ़ी ज़्यादा होता है। भारत की जो वैक्सीन प्रोडक्शन की कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा है। पूरी दुनिया में जो 60 परसेंट डोसेस है भारत ही प्रोवाइड करता है। और बिल गेट्स ने कहा था कि अगर पूरी दुनिया की जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की डिमांड पूरी करनी है तो उसका प्रोडक्शन जो है इंडिया में होना काफ़ी ज़रूरी है। तो ये भारतीयों के लिए गौर की बात है कि भारत में जो वैक्सीन्स बनेंगे ये भारतीयों के लिए तो बनेंगी ही, इसके साथ साथ पूरी दुनिया की जो डिमांड है ये पूरी करने में भी भारतीय फार्मा कंपनी सक्षम है। दोस्तों, इसके अलावा आपके मन में कुछ शंका या सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।
अगर आपने यह वीडियो यहाँ तक देखा है तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए ताकि मुझे और ऐसे वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता रहे और channel doctor More's health tips को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को शेयर कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। धन्यवाद।